जय किसान दोस्तों, आपका चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आपने जो है हरी भिंडी के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, लेकिन आजकल जो है लाल भिंडी की जो है काफ़ी चर्चा हो रही है। लाल भिंडी में पाए जाने वाले पोषक तत्व सेहत के लिए बहुत लाभदायी होते हैं। लाल भिंडी की खेती ज़्यादातर यूरोपीय देशों में की जाती है, लेकिन अब जो है भारत में भी इसकी खेती काफ़ी लोकप्रिय हो गई है। तो दोस्तों, आइए आज हम जानते हैं कि लाल भिंडी की खेती कैसे इसकी खेती की जा सकती है, इसकी क्या-क्या किस्में हैं और इससे किसान भाइयों को कितना फ़ायदा हो सकता है। लेकिन दोस्तों, जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों, बेल आइकन की घंटी को जरूर दबाएं और दोस्तों लाइक व शेयर भी करें। दोस्तों, लाल भिंडी की खेती के लिए बलुई दोमट मिट्टी उपयुक्त मानी जाती है। इसके साथ ही मिट्टी में अच्छी जल निकासी होनी चाहिए। इसकी मिट्टी का पीएच मान जो है 6.5 से लेकर 7.5 के बीच होनी चाहिए। लाल भिंडी की खेती में सिंचाई सामान्य भिंडी की तरह ही की जाती है और इसकी सिंचाई मौसम के अनुसार की जाती है। यदि बारिश का मौसम है तो इसमें सिंचाई की ज़रूरत नहीं पड़ती है और यदि ज़्यादा गर्मी है तो 7 से 8 दिन के अंतराल पर सिंचाई की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, लाल भिंडी की खेती में क्या-क्या उर्वरक डालने की ज़रूरत पड़ती है, तो इसमें जहाँ तक है कि 100 किलोग्राम नाइट्रोजन एक एकड़ में और 60 किलोग्राम फास्फोरस और 50 किलोग्राम पोटास की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों, लाल भिंडी के बीजों की बुआई से पहले जो है 10 से 12 घंटे तक पानी में भिगो दें। इसके बाद लगभग एक घंटा छाया में सुखा दें और इसके अंकुरण जब अच्छा हो जाए, इसके बाद खेत में लाइन से 45 से लेकर 60 सेंटीमीटर और पौध से पौध की दूरी जो है 25 से 30 सेंटीमीटर रखते हुए बुआई करना चाहिए। लाल भिंडी की बुआई का उपयुक्त समय दोस्तों जो है वो जुलाई से लेकर अगस्त के मध्य माना जाता है और इसके अलावा कई किसान जो हैं जनवरी फरवरी में भी इसकी खेती करते हैं। लाल भिंडी की खेती के लिए गर्म और आर्द्र कम जलवायु उपयुक्त होती है। लाल भिंडी के पौधे की लंबाई लगभग एक से डेढ़ मीटर तक होती है और लाल भिंडी की खेती खरीफ और बरसात दोनों मौसम में की जाती है। इसके पौधे को जो है बारिश की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है और पौधों को विकास के लिए दिन में लगभग छः घंटे तक धूप की आवश्यकता होती है। दोस्तों, लाल भिंडी में दो ही उन्नत किस्में होती हैं। इसमें एक है आज़ाद कृष्णा, दूसरी है काशी लालिमा। अब बात रही दोस्तों लाल भिंडी की खेती में कितनी लागत आती है और इसमें कितनी कमाई हो सकती है। दोस्तों, लाल भिंडी का उत्पादन सामान्य हरी भिंडी की तुलना में तीन गुना ज़्यादा होता है और इसकी कीमत बाज़ार में अधिक होती है और इसमें लागत भी कम आती है। और इसमें जो है बाज़ार में जो अमूमन एक किलोग्राम लाल भिंडी जो है सौ रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये कीमत तक बिकती है। दोस्तों, अभी अपने वहाँ मार्केट में जो है बड़े मालों में इसकी भिंडी बिकती है, क्योंकि स्वास्थ्य के दृष्टि से भिंडी काफ़ी अच्छी होती है। इससे किसान भाइयों को काफ़ी अच्छा फ़ायदा हो सकता है। तो दोस्तों, ये तो रही लाल भिंडी की खेती के बारे में जानकारी। लेकिन दोस्तों, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य कर दें। साथ ही साथ दोस्तों लाइक और शेयर भी करें। जय किसान दोस्तों।